खबर जनपर श्रावस्ति से है जहां पर पुलिस चौकी में पीस कमेटी बैठक का हुआ आयजन लोगों से भायचारे के साथ रहने की अपील की गई सोशल मेडिया पर भरकाओ पोस्ट डालने वालों पर होगी कड़ी कारवाई उतरपरदेश में पिछले कुछ दिनों से चल रहे कौमी फसादों को लेकर पुलिस चौकी लश्मनपूर बाजार में बैठक का आयजन क्या गया जिसमें सियो नगर रतुलक्मार चौबे ने भाग लिया बैठक में सियो नगर अतुलकुमार चौबे ने कहा कि सोचल मीडिया पर चल रहे भरकाव पोस्ट वा बीडियो पर पुलिस की कड़ी नजर है ऐसे जूट से बिभिन समाजों के बीच भायचारा खतम हो रहा है ऐसे लोग जो इस परकार के भरकाव संदेज भेजते हैं या भरकाव पोस्ट वार्शाब फेस्बूक पर डालते हैं उनके स्क्रीन साथ लेकर अधिकारियों को भेजें उस पर तुरंट कानूनी कारवाई की जाएगी इसक्रीन साथ भेजने वाले का नाम पता गोपनी रखा जाएगा शियो नगर अतुलकुमार चौबे ने कहा कि हो रहे साइबर क्राइम के शंबंद में लोगों को जागरू करते हैं उने बताया कि ओटीबी बैंक से आने वाली इनामी काल को इगनॉर करें अगर ऐसी कोई काल आती है तो उसकी सूचना ततकाल पुलिस को दें पुलिस चौकी परभारी बीरपाल सिंग तोमर ने कहा कि कानपूर समेत कर इस शहर में कौमी फसाद जैसे घटना अपने छेत में ना होने पाए इसके लिए अभी से परसासन सतर्क है ऐसे कोई तत जो आपसी सौहाद बिगारने की कोशिज कर रहा हो तो उसकी सूचना तुरंट पुलिस को दें ताकि समय पर रोका जा सके चौकी परभारी ने सभी बयापारियों वा कस्वावासियों से अपने घरों योम परतिशानों के आगे सीसी टीवी कैमरे लगवाने का निवेधन किया ताकि कोई अपराद घटने पर उसके अनुसाधन में शायोगी बन सके इस दरान जन परतिनिदी समेट छेत्र के तमाम सम्मानितगर मौझूद रहे